तो मैं अपने सोर्मेट के साथ क्या स्विच करूं? माउथ या ब्रेन? I think मुझे उसके साथ ब्रेन स्विच करना चाहिए क्योंकि अगर मैंने माउथ स्विच किया तो पता नहीं वो कब कहा क्या बोल दी और मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहती इसलिए मामी मैं स्कूल जा रही हूँ ठीके बैटा अपना ख्याल रखना मिंकी रुको तुम उस तरफ क्यों जा रही हूँ तुमारा स्कूल राइट साइड है ना कि लेफ्ट साइड क्या तुम अपने स्कूल का रास्ता बूल गई? नहीं मैं बस थोड़ा था क्यों ही हूँ मैं अपने स्कूल का रास्ता कैसे पूल सकती हूँ हाँ मिंकी तुम्हें स्कूल का रास्ता पता है ना चलो ना साइड न स्कूल चलते हैं पर क्यों क्या तुम्हें रास्ता नहीं पता? पर तुम तो अकसर पैदल चल के स्कूल जाती हो हाँ पर आज मुझे थोड़ा जीब फील हो रहा है तो क्या तुम मुझे ले चलोगी हाँ क्यों नहीं चलो मुझे बहुत ही सुपवाई तुम आ गई जल्दी हाओ हमें तुम्हें कुछ बताना है स्टूडेंट्स पर मुझे अभी वाश्रूम जाना है और ये चस्ट बहुत जादा इंपॉर्टेंट है तो ध्यान रहे कि तुम सब सारे कुश्टिंस अटेम्ट करो ये कितना इसी है टेस्ट में फेल होने के लिए गुड लग मिंकी क्योंकि हम सब जानता है कि तुम कितनी स्टुपड हो और अग्राचिलेशन्स मिंकी तुमने पूरी क्लास में टॉप किया है और मैं चाहती हूँ कि तुम हमारे स्कूल के स्मार्ट स्टुडेंट के अगेंस इस कॉम्पटिशन में हिस्सा लो हाँ मैं मैं ये बिल्कुल करूँगी हां पर ऐसे किसे हो सकता है ये मिंकी अजानक से इतनी स्टुडेंट का गेंस इस कॉम्पटिशन में पार्टिशिय्ट नहीं कर सकती क्यूँकि मिंकी कॉमपटिशन बस टार्ट हो नहीं वाला जल्दी चलो मुझे अभी जाना होगः विश्मिला क्या मैं देख सकती हूँ कि लोग मेरे बार में कितनी बार सोचते हैं या मैं देख सकती हूँ कि मैं लोग उसे कितनी बार टक रहा हूँ I think कि जाना जादा इंट्रॉस्टिंग होगा कि लोग मेरे बार में कितनी बार सोचते हैं ममी मैं स्कूल जा रही हूँ हाँ तो जहाँ जाना है जाओ मुझसे क्या मतलब सेच में क्योंकि यहाँ तो दिखा रहा है कि आप मेरे बारे में कुछ जादे ही सोचती है क्या पर यह तुम्हें किसे पता क्योंकि मैं देख सकती हूँ कि लोग मेरे बारे में कितना सोचते है लगता है सिटे में सब लोग मुझे जानते हैं क्या इसका मतलब यह है कि मैं फेमस हो वाव यह कितना कूल है हटो यहांसे तुम्हारे जैसे लोग इस एस्ट्रॉट में नहीं आ सकते हम यह तुम मुझे जानती भी नहीं पर फिल बेशने में बारे में तीन बार सोचा है पर कैसे क्या तुम चाती हो कि तुम्हें यहां से धक्के मारके निकाला जाए उसकी कोई ज़रत में यह मैं तो बस यहां से गुजर रही थी श्रीजा यह सब लोग मेरे बारे में इतना जादा क्यों सोचते हैं अम शायद इसलिए क्योंकि तुम्हें एक इंपॉर्टेंट परसन हो इंपॉर्टेंट परसन तुम्हारा मतलब क्या है क्या तुमने मेरे बारे में हजार बार सोचा है हाँ आखिर तो मेरी best friend हो तो of course मैं तुम्हारे बारे में बहुत सोचती हूँ हाँ राइट मिंकी तन चल्दी चल्दी मैं कहा जा रही हो मुझे आप यूपर पता चला है कि प्रिंस अपने लिए एक wife दून रहे है हाँ तो जैसा कि तुमने कहा कि मैं एक important person हो तो मुझे पूरा यकिन है कि मैं प्रिंस को बहुत पसंदाऊंगी क्या ही यहां का guard है चलो देखने कि इसने में बार में कितनी बार सोचा है हाँ क्या चाहिए तुम्हें मुझे लगता है कि मैं खो गई हूँ क्या आप मुझे प्रिंस से मिलवा सकते हैं I'm in your majesty हाँ पर किंग में बार में इतना कैसे सोच रहते हैं तुम्हें क्या चूश करना चाहिए कि मेरा soulmate मेरे बाल कंट्रोल करे या मेरे कपड़े मम्मी मुझे क्या चूश करना चाहिए मिंकी तुम हैर चूज करो क्योंकि हो सकता है कि अगर तुमने कपड़े चूज किये तो वो तुम्हें लड़कों के कपड़े पहना दे तो हैर चूज करना ही सेफ होगा ठीक है मम्मी आज मेरे बाले तने हलके क्यों लग रहे हैं अगर किसी भी लड़की के बाले तो प्रिंस उसे मार देते हैं क्या तुम्हें ये रूल नहीं पता था और उसे इस रूल के बाले में पता हो वरना उसकी वजह से मैं बहुत बड़ी प्रॉप्रम में आ जाओंगी तुम सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो क्या मैंने फिर से कोई कांट कर दिया मिंकी अपने बाल देखो ये कितने लंबे हैं अ नो अगर प्रिंस को प्bing मरूबे बाले तो वो मुझे मार डालेंगे मुझे जल से जल छुटना होगा यहां पर हर किसी ने तुम्हारे बारों की फोटो और रेड़ी खीच लिए मैं बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फस गई हूँ मैं गरा आगई तुम्हें प्रिंस के साथ क्या किया और मुझे पहले से कॉल क्यों आया था क्या प्रिंस ने मुझे कॉल किया था पर कब ममी यह देखो उन्हें एक ओफिशिल लेटर भेजा है यह सब मेरी लॉंग हैस की वज़े से हैं मैं बहुत बड़ी प्रॉब्लम में आ गई हूँ मुझे जल से जल से सीटी से भागना होगा तो मिंकी तुम रेटी हो? लगता है कि मम्मी को उस लॉंग हैर के रूल के बार में पता नहीं है हाँ चलिए वाव मैं पहली बार किसी पहले से आई है मैं मेरे साथ चलिए प्रिंस आपका वेट कर रहे हैं इन लोगों ने मेरे लॉंग हैर के बार में कुछ बोला क्यों नहीं ? Excuse me your majesty मेरा नाम मिंकी है right ? वाजब ले तुम्हेरे बाल बहुत सुन्दर है मेरे लॉंग हैर के लिए sorry प्रिंस पर ये मैंने बलकी मैंने sol meet ने किया है हाँ मुझे पता है और इसलिए तो तुम्हें बुलाया गया है तो मैं क्या चूस करूँ Glittery Pink Headband या Simple Pink Headband क्यूंकि मुझे Simple चीज़े जादा पसंद है इसलिए मैं ये वाला चूस करूँगी ये तो काफी क्यूट है Total Debt क्या इसका मतलब ये है कि मैं देख सकती हूँ कि लोगों के उपर कितना कर्जे है गाइस का तुम लोगों को पता है कि मैं इसे स्कूल की सबसे जादा रिच स्टूडेंट हूँ च्या तुम शौर हो हाँ मिंकी तुम ऐसे क्यूं बोच रही हो पहले अपने कर्जे तो चुका दो फिर तुम कह भी सकती हो कि तुम रिच हो ओ तो तुम्हारे उपर कर्जे है मैं ये जान कि बहुत हैरान हुरी है मुझे तो लगा था कि तुम रिच हो काईसी जूट बोल रही है क्या तुम हो जिसने क्लास के पैसे चुरा हैं दो सर सरर अप आप रौकी पर क्लास के पैसे चूरी normally का अल्जाम क्यों लगा रहे हैं क्योंकि उन्पैसों की देख रहे क्या ही कर रहा था हाँ ये तो उतने ही पैसे हैं जितने हम सबने क्लास के लिए एकठा किया था क्या आप फ्योर है कि आपने वो पैसे नहीं लिए है क्योंकि आपके ओपर 20,000 रुपे का कर्ज है मिंकी ये तुम्हें कैसे पता क्योंकि मैं लोगों की डेट देख सकती हूँ और आप तुरन्त हमारे पैसे वापस करें वरना मुझे आपकी कम्लेंट प्रिंस्पर आफिस में करनी होगी मिंकी तुम्हें पता है हमारी क्लास में एक न्यू स्टूडेंट आया और उसका कहना है कि वह बहुत गरीब है तो क्या तुम प्लीज चेक कर के बता दो कि कि उसको पर कितना कर्ज है हाथ यो नहीं मैं अभी जाकर उससे बात करती हूँ हे तुम ही वह न वो न्यू स्टूडेंट हाई मेरा नाम मिंकी है हाई मेरा नाम करन है हम चलो देखते हैं कि इसको पर कितना कर्ज है